सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ मोहिता कोठियाल मनादुली। क्षितिजल पावक गगन समीरा, हमारा शरीर इन पंच तत्वों से मिलकर बना है और इन्हीं पंच तत्वों से निर्माण होता है सृष्टि का और इसी से बनती है जैव विविधता। 22 मई को हर साल अंतर्राष्ट्रीय जैविक विविधता दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसको मनाने का मुख्य उद्देश्य यही है कि यहाँ पर जैव विविधता के संबंध में जो लोग हैं इसके संरक्षण के विषय में और क्या इसमें कमी आ रही है इसके संबंध में आम जनता को बताया जा सके। इसीलिए हर साल 22 मई को जैव विविधता दिवस के रूप में मनाया जाता है। हमेशा हर बार जैव विविधता दिवस की जो थीम रखी जाती है वो अलग अलग रखी जाती है और इस बार की जो थीम है वो है योजना का हिस्सा बने, जिसका मुख्य उद्देश्य यही है कि इस बायोडाइवर्सिटी के संबंध में, जैव विविधता के संबंध में जो यहाँ पर जो लोग हैं उनकी हिस्सेदारी और उनकी जिम्मेदारी को बढ़ाया जा सके। अगर हम बात करें पृथ्वी की तो पृथ्वी में जीवन तभी संभव है जब जैव विविधता है, क्योंकि इस जैव विविधता की में जो संबंध हम बात करते हैं इसमें पेड़ पौधे आते हैं, इसमें जानवर आते हैं, कवक आते हैं और इसमें सभी सूक्ष्म जीव सम्मिलित होते हैं। इन्हीं की वजह से हमें जल, भोजन, दवाइयाँ और बहुत सी चीज़ें हमें इनके संबंध से प्राप्त होती हैं। लेकिन अक्सर हम देखते हैं हमारी लगातार जिस तरह हम पेड़ों का कटान कर रहे हैं, यहाँ पर गंदगी बढ़ती जा रही है, प्रदूषण बढ़ता जा रहा है, हम आग लगाते हैं, इस वजह से लगातार जो है हम देख रहे हैं जैव विविधता है इसमें संकट आ गया है। हम कोशिश करते हैं कि हम पर्यावरण को दूषित ना करें, लेकिन जो हमारे एक्ट रहते हैं इसकी वजह से अक्सर हम देख रहे हैं कि पर्यावरण प्रदूषित हो रहा है और इसका जैव विविधता में बहुत ही गहरा प्रभाव यहाँ पे पड़ रहा है। ऐसे में आवश्यक है कि आम जनता को यह पता हो कि हमारे किस तरह के कार्य करने से जैव विविधता यहाँ पर प्रभावित हो रही है। तो इसी संबंध में आज जो हमारा आज का जो विषय है वो यही है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के संबंध में कि योजना का हिस्सा कैसे बने, जो इस बार की थीम है। तो इस संबंध में बात करने के लिए हमारे साथ बेहद खास मेहमान हमारे यहाँ पर मौजूद हैं। कार्यक्रम की शुरुआत करूँ इससे पहले इनका परिचय करा देती हूँ। हमारे साथ यहाँ पर डॉक्टर सुनीत नैथानी जो ऐसोसिएट प्रोफेसर है स्कूल of environment and natural resources Doon विश्वविद्यालय देहरादून के। सर बहुत बहुत स्वागत आपका। इसी के साथ हमारे साथ यहाँ पर डॉक्टर वी.पी. उनियाल जो वरिष्ठ पूर्व वरिष्ठ वैज्ञानिक है भारतीय वन्यजीव संस्थान के। सर बहुत बहुत स्वागत आपका। तो दर्शकों बहुत महत्वपूर्ण विषय है क्योंकि हम इसी का पार्ट है और हम इसी संसार में रहते हैं और जैव विविधता को समझना हर इंसान के लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि आज हमारे जिस तरह से हमने बात की है हमारी कथनी और करनी की वजह से जैव विविधता प्रभावित हो रही है। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत यहाँ पे करते हैं। नैथानी जी, सबसे पहले आपके पास आना चाहूँगी। जैव विविधता को आम इंसान समझता तो है लेकिन उस तरीके से नहीं समझता जिस तरीके से हमें समझने की आवश्यकता है। तो सबसे पहले मैं चाहूँगी हमारे दर्शक जैव विविधता को समझें।
हाँ देखिए, <clears throat> जैव विविधता को आम आदमी अपनी आँखों से, अपने आचार से, अपने विचार से, अपने व्यवहार से, वो उसकी दिनचर्या में शामिल है। बस फ़र्क सिर्फ एक शोधार्थी की है या आँखें शोधार्थी की चाहिए कि आप उस प्रकृति के साथ संतुलन कैसे कायम बना के रखते हैं। और ये जो संतुलन है, जिस संतुलन को आप प्राकृतिक संतुलन का नाम देते हैं, जिस संतुलन को कहते हैं कि आज कितना बढ़िया मौसम हुई तो गढ़वाली में लोग इस तरीके से उसको उद्दलित करते हैं, इस तरीके से बताते हैं। इस मौसम का सुंदर होने से आशय है कि प्रकृति का वो हर तत्व, हर कंपोनेंट अपनी अपनी भागीदारी बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छे तरीके से निभा रहा है।
निभा
और जैव विविधता का मतलब है कि एक ऐसा परिक्षेत्र, एक ऐसा इकोतंत्र जहाँ पर हर जीव, हर विविधता जीव की, उसमें जीव भी है और अजैविक तत्व भी है, बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट, इनकी इतनी प्रचुर मात्रा होनी चाहिए तब जाके आप किसी परिक्षेत्र को कहते हैं कि ये परिक्षेत्र जैव विविधता से परिपूर्ण है।
जी। जी।
आप किसी गांव में जाएं, वहाँ पशुपालन बहुत हेल्दी, बहुत स्वस्थ तरीके का पशुपालन है, वहाँ पे ऑक्सीजन बहुत स्वस्थ तरीके की, बहुत हेल्दी तरीके से लोग रहते हैं, घने जंगल चारों तरफ आच्छादित हैं, वहाँ पे फूल बहुत अच्छे होते हैं, वहाँ का पानी बहुत सुंदर है, वहाँ पर आपको हर मौसम में तितलियाँ दिखती हैं, हर मौसम में छोटे कीट दिखेंगे। अब वहाँ पर बाघों का आना जाना भी है, वहाँ पे भालुओं का आना जाना भी है। ये ऐसा परिक्षेत्र है जो दिखाता है कि विविधताओं में एकता दिख रही है और इसी का नाम दिया गया है जैव विविधता।
बिल्कुल, कि विविधता में एकता ये बहुत ही मुख्य बिंदु है जिसे समझना हमारे लिए बहुत आवश्यक हो जाता है आम इंसान के लिए भी। उनियाल जी, यहाँ आपके पास आना चाहूँगी, जैव विविधता एक वैज्ञानिक के तौर पे आपकी नज़र जैव विविधता को किस तरह मानती है?
जिस भी चीज़ पे जीवन है वो एक आधार है जैव विविधता का, और जैव विविधता हमारे चारों तरफ है, हमारे घर के प्रांगण में से लेके वनों में लेके और जहाँ हम जाते हैं हम मुख्यतः से जैव विविधता पे ही निर्भर होते हैं, हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग है।
जी।
लेकिन उसके कई सारे घटक हैं और आज आप देख रहे हैं कि जैव विविधता पे बहुत बड़ा संकट है, जिससे कि आज पूरी दुनिया में जैव विविधता दिवस मनाया जा रहा है। इसकी शुरुआत जो है ब्राज़ील में जो कन्वेंशन ऑफ Biological Diversity के तहत उन्नीस सौ बयानवे से शुरू हुई, उसमें यह कहा गया कि कुछ गाइडलाइंस बनाई गई, इन गाइडलाइंस के तहत सबको ये निर्देश दिया गया और सब देशों ने माना कि हमें इसका जो है संरक्षण करना है, और उसी चीज़ को लेते हुए आज ये जैव विविधता दिवस मना रहा है। मतलब हमारे आसपास की जो भी चीज़ें हैं जिस पे हम निर्भर रहते हैं, हमें उसकी रक्षा करनी है, क्योंकि उसकी रक्षा करने से ही हमारा जीवन जो है सफल हो पाएगा। तो आजकल बहुत सारे खतरे हैं जैव विविधता के, बहुत सारे पहलू हैं, बहुत सारे घटक हैं, लेकिन कई वैज्ञानिक इसमें लगे हुए हैं, लोग जागृत कर रहे हैं लोगों को कि और गांव के लोग, हर आदमी वैसे जागृत तो है, सबको पता है कि नुकसान हो रहा है, लेकिन हमें उसको बचाने के प्रयास करने चाहिए जो जैव विविधता हमारे आसपास है।
बिल्कुल, ये हमें ये तो पता है कि नुकसान हो रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद हम उस नुकसान को कम करने की कोशिश नहीं कर रहे। यही वजह है कि आज हम इतने बड़े प्लेटफॉर्म में आके संरक्षण की बात करते हैं।
बात कर रहे
क्यों नैथानी जी?
हाँ देखिए, ये इसको मैं एक ऐसे उदाहरण से आपको समझाऊंगा और बड़ा हास्यास्पद है। और एक तरफ हम कहते हैं कि साहब साक्षर हो गए हम लोग, एक तरफ हम कहते हैं कि पढ़े लिखे हो गए हम लोग, और किसी से भी कुछ बात करो, किसी से भी कहिए, क्यों डॉक्टर साहब,
जी।
हैं। यस,
किसी से कोई बात करिए तो वो कहता है यस I am aware, वो कहता है हाँ मैं अवेयर हूँ।
जी।
बट मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा कि एक बहुत फाइन लाइन ऑफ डिस्टिंक्शन है अवेयरनेस में और कॉन्शियसनेस में।
जी।
अवेयरनेस तो हुई कि वो गाय फूल खा रही है, मैंने भी देखा, गलत है, पर जो व्यक्ति उस गाय को फूल की बगीचे से हटा करके वो वहां से उसको दूसरे रास्ते पर लगाए, दैट इज कॉन्शियसनेस.
जी।
वो कॉन्शियसनेस।
अरे हम
मैं दांत मांजता हूं, मैंने कहा, लेकिन मैं मांजता नहीं हूं, पर मैं अगर लगातार टूथब्रश करता हूं डेली, मुंह धोने की आदत डेली है। आजकल के बच्चे हैं, आपने देखा होगा, इट्स अ मतलब very bad habit I think I should say, वो कहते हैं और स्कूल निकल जाते हैं।
जी।
क्योंकि मैं खुद अध्यापक हूँ, मैं हॉस्टल का चीफ वार्डन भी हूँ, तो मैंने ऐसा भी देखा है कि बच्चे उठ के सीधे क्लास में आ गए। तो those good practices are not in their routine, वो उनकी दिनचर्या में शामिल नहीं है, जबकि वो एक गुड प्रैक्टिस है।
ज-, वो जानते हैं कि जरूरी है, जानते हैं, लेकिन दिनचर्या।
वो सिर्फ जानते हैं, कॉन्शियस नहीं है वो।
जी।
तो यही जैव विविधता के साथ आप जान सब रहे हैं, ज्ञान मिल चुका है, लेकिन आप प्रैक्टिस में नहीं।
जी।
प्रैक्टिस में होंगे तो धरती बचेगी।
बिल्कुल, तो ये
सन फ्लेयर आ रही हैं, कल ही ब्लास्ट हुआ है, कल परसों नासा की रिपोर्ट आई है कि सन से फ्लेयर निकली, सन का तूफान आया और वो कुछ जगह पे मैग्नेटिक रेडिएशंस की वजह से नुकसान पहुंचा सकता है, गर्मी नहीं देगा।
हम्म
वो मैग्नेटिक रेडिएशंस ज़रूरी नहीं है कि गर्मी से ही इंसान को नुकसान पहुंचाएं। हमारे पास 8.7 बिलियन स्पीशीज़ हैं करीबन धरती पर, 8.7 मिलियन, 10 लाख तो आई थिंक डॉक्टर साहब हम खो चुके हैं,
जी, जी।
हम्म
10 लाख के करीब हम खो चुके हैं। उन रेडिएशंस का सीधा प्रभाव स्किन पे, ब्रेन पे, इक्विपमेंट्स पे, जिसे आप सो कॉल्ड विकास कहते हैं, कंप्यूटर सिस्टम पे और प्रजातियों पे, इन पे पड़ेगा।
जी।
तो कॉन्शियसनेस की ज़रूरत है, अवेयरनेस तो बहुत व्याप्त है।
जी, बिल्कुल नहीं।
लेकिन देखा जाए तो कोई स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो रही है, उसके बहुत सारे पहलू हैं।
जी।
जैसे कि अभी डॉक्टर साहब बता रहे थे कि रेडिएशन की वजह से क्या प्रभाव पड़ रहा है, हम महसूस तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम लोग पूरा उपयोग कर रहे हैं। हमारा घर, ऑफिस सब जो है मोबाइल कनेक्टिविटी से जुड़ा हुआ है, उसमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस निकलती हैं, वो रेडिएशंस कहीं ना कहीं हमें हार्म पहुंचाती हैं।
जी।
उसके ऊपर बहुत सारा अध्ययन चला और आप देखें तो कुछ दिन पहले अभी बीस दिवस था, बीस तारीख को, तो मधुमक्खियों के ऊपर उस रेडिएशन का बहुत प्रभाव पड़ रहा है। बहुत सारे जो बीहाइव्स है वो ख़त्म हो रहे हैं। मधुमक्खी अपने छत्ते से लगभग 20 किलोमीटर दूर तक जाती है पॉलन को कलेक्ट करने के लिए, but majority of the bees are not coming out back from the hives.
जी।
क्यों? कि जो इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक रेडिएशन है उसके नेविगेशन, जी, उसके नेविगेशन बिहेवियर को डिस्टर्ब कर रही है।
ऐसा तितलियों के साथ भी होता है। जी।
वो रेज तो सब जगह पूरी हैं, हम महसूस तो नहीं कर रहे, तो उससे भी उसकी खत्म हो रही है मधुमक्खियाँ। The kind of decline in the population of the bees.
तो ये रेज तो मतलब आम इंसान की हम बात करें, इंसान को भी तो प्रभावित कर रही होंगी, जब हम कह रहे हैं कि बी है, बटरफ्लाई, इनको प्रभावित कर रही है तो
आम इंसान, हाँ, और प्रभावित कर रही है। और हम ये कहते हैं कि अगर हम कहीं जा रहे हैं, अगर वहाँ पे मोबाइल का सिग्नल नहीं है तो हम कहते हैं हम यहाँ नहीं रुकेंगे, हम परेशान हो जाएंगे।
हम परेशान हो जाते हैं। जी।
लेकिन हम ये देख रहे हैं कि वो इतनी रेडिएशन हाई है उसकी, अगर आपके घर पे रेडिएशन मोबाइल का सिग्नल नहीं आ रहा तो you going to complaint it कि भाई आपके यहाँ तो आपका सिग्नल जो नहीं आ रहा, टावर को बढ़ाइए आप।
जी। सिग्नल नहीं आ रहे हैं।
और वो बहुत ज़्यादा हमको जो है परेशान कर रहा है। जो, जो बीमारियाँ और कई हार्ट की प्रॉब्लम्स और कई सारी चीज़ें हैं वो आज की डेट में
तो
ट्यूमर है ह्यूमन
हमारी इस
मतलब ये कह
हेल्थ।
वजह से
सकते हैं कि जैव विविधता को जो ये अगर हम मोबाइल की आदत कहें या जो रेडिएशन कहें, ये भी बहुत प्रभावित कर रहा होगा।
बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रहा है
बच्चे अंधे हो रहे हैं लगातार अंधेरे में मोबाइल देखने से।
मोबाइल देखने से,
जी।
आप डॉक्टर साहब ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात कही कि मधुमक्खियां लौट नहीं रही हैं, इसका मतलब कि इस स्पेस में ट्रैफिक केओस हो चुका है रेडिएशंस का।
जी।
रेडिएशन
आप समझ पा रहे हैं? ट्रैफिक केओस है। तो ये रेडिएशंस मधुमक्खी ने तो इशारा दे दिया क्योंकि वो जीव है, लेकिन आप वनस्पति को देखो, आप फूल को देखो जो स्टैटिक जगह पे है, जिंदा है, लेकिन उस पर क्या प्रभाव पड़ रहा है वो बोल नहीं पा रहा, उसको बांचना पड़ेगा, उसको बांचना पड़ेगा।
हाँ, वो तो जी। तो अगर जैसे आपने आप पौधों की बात की, इसमें एक बात मैं वो बोलना चाहूँगी, जैसे हमारे पहाड़ में बुरांस होता था, वो इस बार कह रहे हैं कि समय से पहले उगा गया है,
जी।
बिल्कुल बिल्कुल जी।
ठीक है। वो बुरांस की हम बात करें, काफल की हम बात करें, पहले जितना काफल होता था उतना काफल अब नहीं हो रहा है कुछ।
तीनों पे रिसर्च हो चुकी है।
जी। जी।
सेब का वही हाल है, काफल का वही हाल है, बुरांस का वही हाल है। अगर डॉक्टर साहब मैं गलत नहीं हूँ।
जी, अब उसमें यह कि अभी हम लोग जो अध्ययन कुछ कर रहे हैं हिमालय क्षेत्रों में, तो उसमें एक जो बुरांस आपने बात की और, और फूल हैं वो बहुत पहले खिलने लगे हैं।
जी। हाँ जी, समय से पहले।
अदरवाइज जो बुरांस है या फ्यूली या और फूल हैं वो अपने सीजनल के हिसाब से खिलते थे, जब लगभग बर्फ़ गिर, गिर के कम हो जाती थी, बर्फ़ पिघलने लगती थी, लेकिन वो नवंबर के महीने में खिलते।
जी।
लेकिन उन पर जो परागण करने वाले कीड़े हैं वो तो पहले नहीं आएंगे, वो तो बाद में आएंगे जो उनका टाइम हुआ।
जी।
तो इसके बीच में जो गैप पीरियड आ गया, it kind of mismatch of the pollination cycle. और धीरे धीरे जो हम हमारा जो त्यौहार है फूलदेही, उस फूलदेही के लिए हमें फूल नहीं मिलेंगे क्योंकि सब मिसमैच हो गया।
जी।
फूल पहले खिल जाएंगे, फूलदेही का त्यौहार बाद में आएगा, तो उस टाइम वो फूलदेही के जो फूल हैं वो नहीं हमें पहले। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिससे कि हम जलवायु परिवर्तन के बारे में महसूस कर सकते हैं। अगर आप जलवायु परिवर्तन की बात करें कि जलवायु परिवर्तन कैसे हो रहा है, आप कैसे महसूस करेंगे, तो ये बिल्डिंग बनने से, रोड से, इंफ्रास्ट्रक्चर से जलवायु परिवर्तन आप महसूस नहीं करेंगे। जलवायु परिवर्तन के लिए आपकी जो छोटी छोटी चीज़ें, जैसे फ्लावर्स का खिलना है, मधुमक्खियों का है, इंसेक्ट का है, कोई एनिमल्स का है, कोई प्लांट्स की लाइफ है, उस पर कितनी सारी प्रभाव पड़ रहे हैं, उनका आना न और कम हो जाना वो हमारे लिए खतरे की घंटी बजा रहा है।
जी।
That kind of signal हमें दे रहा है कि आप लोग आगाह हो जाओ, सचेत हो जाओ, ये परिवर्तन होने वाला है। और वो हिमालयी क्षेत्र में आप देख ही रहे हैं, हर साल कुछ न कुछ अनहोनियाँ हो रही हैं। उस अनहोनी से कई जो हमारा जैव विविधता है उस पर प्रभाव पड़ रहा है।
बिल्कुल, ग्लेशियर भी समय से पहले पिघल रहा है। जैसे आपने हिमालयी क्षेत्र की यहाँ पे उनियाल जी बात की, नैथानी जी आपका आना चाहूँगी, अगर जिस तरह के हिमालयी क्षेत्रों की हम बात यहाँ पे कर रहे हैं, अगर हम यात्रा की बात करें, जैसे यात्रा इस वक्त अपने चरम पे है, जैसे यहाँ पे यात्राएं होती हैं, क्या इसका भी हमारे जैव विविधता पे कोई प्रभाव पड़ता है?
गिरने से तो जी।
बिल्कुल पड़ता है। देखिए, बड़ा अच्छा प्रश्न आपने किया और बड़ा समसामयिक इसका, इस पर चर्चा होनी भी चाहिए। और राज्य सरकार के जो प्लानर्स हैं, जो योजनाकार हैं, जो इम्प्लीमेंटर्स हैं, उनको उनका ध्यान ज़रूर रहना चाहिए। देखिए, 2013 की घटना थी और उस पर शायद मैंने आर्टिकल लिखा भी था, उत्कर्ष धाद एक संस्था है, उसकी एक मैगज़ीन में मैंने एक बात कही भी थी कि जिस परिक्षेत्र में जिसको आप बुग्याल बोल रहे हैं, 11,000 फीट की ऊंचाई पे है, इसमें साइंटिफिक इनपुट देखिए, वैज्ञानिक तरीके से इसको देखा जाना चाहिए।
जी।
उस बुग्याल में एक बजे के बाद ड्रिजलिंग होती है, झेड़ बोल दी जिसको गढ़वाली में कहते हैं झेड़ लग जाना, या पहाड़ी भाषा में कहते हैं झेड़ लगती है, पतली बारिश जैसे होती है।
जी।
वो पतली बारिश उस क्लाइमेटिक जोन का सिम्टम है, उसका पैरामीटर है कि एक बजे बाद बादल आएंगे, कंडेंस होंगे और उसके बाद उसमें वो झरी लगेगी।
जी।
लेकिन आप अगर उस क्लाइमेटिक जोन में जहाँ पे जीरो डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है, वहाँ पर उस शिव के दर्शन करने के लिए, उस महामानव के दर्शन करने के लिए तीन लाख आदमी अगर एक साथ उस छोटे से कॉन्केव स्ट्रक्चर में बैठा दोगे तो कार्बन फुटप्रिंट का क्या होगा?
जी।
कार्बन फुटप्रिंट का मतलब है जो हम जो उत्सर्जित करके इस धरती को जो नुकसान दे रहे हैं सी ओ टू के फॉर्म में, अपनी विष्ठा के फॉर्म में, खाना बना रहे हैं, राजस्थान के लोग आए हैं वो अपना चूल्हा जला रहे हैं,
उसमें यस,
जी।
गुजरात के आए हैं वो अपना चूल्हा जला रहे हैं, हमारे लोग जा रहे हैं वो अपना चूल्हा जला रहे हैं, जबकि उस क्षेत्र को ज़रूरत नहीं है इस चीज़ की।
या
तो आपकी मार्केट कैसी है, इकोनॉमिक वायबिलिटी कितनी है, मार्केट में राशन कितना है, क्या सड़क इतना जैविक दबाव झेल सकती है। ऋषिकेश से रजिस्ट्रेशन होके उस परिक्षेत्र में दस हज़ार आदमी या पंद्रह की कैपेसिटी है, उतना रहना चाहिए। यहाँ ग्यारह घंटे का जाम है, आप रोज़ न्यूज़
जी, बिल्कुल,
उसके
में पढ़ी।
हाँ जी।
लिए
तो ये चीज़ों को देखना बहुत ज़रूरी है। इसका सीधा प्रभाव बुग्यालों पे, फ्लावर्स पे, आपके क्लाइमेटिक कंडीशंस पे और आपकी जो सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन, उस यात्रा के जो लोग हैं, जो गांव हैं, जो उनसे सटे हुए हैं, उनके होटल्स हैं, सब पे प्रभाव पड़ेगा।
जी।
हिमालय रोएगा।
बिल्कुल, मैं यहाँ पे एक प्रश्न एक ऐड करके उनियाल जी आपके पास आना चाहूँगी।
जी, उस
जैसे ये कहा जा रहा था कि जैसे अब लगातार वहाँ पे जो दुकानें बन रही, चीज़ें बन रही हैं, कि इतने साल पहले जब मंदिर का निर्माण किया गया था उसके सराउंडिंग्स में अगर जब मंदिर का निर्माण किया जा सकता है तो वहाँ पर दुकानें या कुछ रहने के स्थान बनाया जा सकता था, लेकिन अगर नहीं बनाया गया है तो कुछ सोच समझ के ही ऐसा किया गया होगा जैव विविधता के संबंध में।
जी। देखिए, एक साइंटिफिक अभी नैथानी साहब बता रहे थे कि इतने लोग जा रहे हैं। साइंटिफिक भाषा में एक टर्मिनोलॉजी आती है कैरिंग कैपेसिटी, कि कैरिंग कैपेसिटी किस जगह पे कितने लोग रह सकते हैं।
जी।
सही कर।
तो वहाँ पे तो जितनी कैरिंग कैपेसिटी है उसके मल्टीपल फोल्ड्स लोग चले गए हैं। और उस जगह पे सिर्फ जो है 2000 लोग रह सकते हैं, तो पूजा जिस दिन खुली थी उस दिन 30,000 लोग थे। तो 30,000 लोग वहाँ चले गए जहाँ पे 2000 लोगों के रहने की जगह भी नहीं है। अगर आप कैरिंग कैपेसिटी फॉलो नहीं करेंगे तो ये इसकी फिर नुकसान के भरपाई और ये हमारे पर्यावरण और इस सब का नुकसान होने वाला है। इसके लिए गवर्नमेंट को इस बारे में सोचना चाहिए। कैरिंग कैपेसिटी का मैं एग्जांपल तो, तो कई देशों में, कई पार्क्स में, कई जो हमारे रिसोर्सेज क्षेत्र हैं वहाँ फॉलो होता है। जैसे कि उत्तराखंड में गंगोत्री नेशनल पार्क है, तो गंगोत्री नेशनल पार्क में हर आदमी चाहता कि मैं गोमुख जाऊं और गोमुख में दर्शन करके डुबकी लगा के लौट के आऊं। हर हिंदू की आस्था होती है।
उनियाल जी, पर कहीं ना कहीं अब हम अगर इंसान की मानसिकता को देखें तो हम चाहते तो हैं कि हम यात्रा करें, लेकिन हम परेशानी नहीं झेलना चाहते।
नहीं चाहता चाहता है जी,
जैसे अक्सर ये कहा जाता है कि आपको यात्रा के लिए जाना है तो आपको कुछ परेशानियां, आप बिल्कुल घोड़ों में में चल के जा रहे हैं कि आप उनको भी परेशानी हो रही है, लेकिन वही है ना कि हम जैव विविधता को समझने की भी यहाँ पे बहुत आवश्यकता है।
हाँ,
जैसे बात की जा रही है कि विकास बहुत जरूरी है, लेकिन विकास इस परिप्रेक्ष्य में ना होना कि वहाँ पे विनाश का डर, कि वहाँ पे विनाश का डर हो।
नुकसान हो, विनाश ना हो। हाँ, विनाश रहित विकास तो जरूरी है।
जैसे प्राकृतिक, जैसे मैंने एक अभी प्रश्न भी किया था कि जैसे आपदाएं लगातार उत्तराखंड में आने लगी हैं।
हाँ, उसके अवश्य। हिमालय क्षेत्रों में आपदाएं आती रही हैं, पहले भी आती हैं और आती हैं।
हाँ जी, बिल्कुल
हिमालय ऐसा क्षेत्र जो फ्रेजाइल लैंडस्केप है हमारा, आपदाएं रह, आती रहेंगी, लेकिन हमें उन आपदाओं को और नहीं बढ़ाना है।
जी, लेकिन अब हम इतना विकास कर चुके हैं कि हमें ये पता है कि किस क्षेत्र में आपदा आ सकती है, किस तरह से आ सकती है, क्या इसके परिणाम हो सकते हैं, तो उस हिसाब से हमें पहले से तैयारी आवश्यक है ना।
हो सकते हैं
देखिए, मैं फिर जोड़ूंगा इसको अपने संस्कारों से और अपने पुराने ज्ञान से, हमारे पीढ़ियों के ज्ञान से, हमारे वैदिक ज्ञान से।
जी। जी।
एक श्लोक है, पूरी दुनिया, पूरा भारत उसको सुबह सूर्य प्रणाम के समय बोलेगा या पूजा के समय बोलेगा स्नान स्नान करने के बाद कि ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्।
मृत्योर्मुक्षीयमामृतम।
इसका सार ही ये था कि हे त्रिकालदर्शी, हमें दैहिक, दैविक और भौतिक कष्टों से दूर रखना। डिफाइन कर दिया है, देखिए, दैहिक, दैविक और भौतिक कष्टों से दूर रखना, हमें मृत्यु का भय ना हो। मृत्यु तो है पर भय ना हो।
जी,
तो उन्होंने दैहिक दैविक भौतिक कष्ट डिफाइन करे, इसका मतलब आपदाएं पूर्व में भी थी, नहीं तो मोहनजोदाड़ो, हड़प्पा, नाइल, मेसोपोटामिया, ये सभ्यताएं कहाँ गईं?
जी।
ये इन्होंने आपदाएं तो झेली हैं जिसकी वजह से वो साफ हो गई।
जी।
तो उन्होंने कहा मृत्यु का भय ना हो, मतलब मिटिगेशन की तरफ उन्होंने ध्यान आकृष्ट करवाया आने वाले समाज का कि आप लोग मिटिगेट करके, आप लोग मिटिगेशन, रोकथाम पर ध्यान देना, संतुलन बना करके चलना है।
या।
ये संदेश हमारे पूर्वजों ने हमें दिया था। लेकिन आज हम क्या करते हैं कि हिल्स पर, आ, मैं तो पक्षधर नहीं हूँ, पता नहीं कोई इस चीज़ को माने या ना माने, पर ये जो रोडों का चौड़ीकरण हो रहा है बद्रीनाथ और केदारनाथ तक, मेरी समझ से परे है बीइंग भूगर्भ शास्त्री। आप ऊपर के ढलान कोण 90 डिग्री के, 70 डिग्री के, 80 डिग्री के हैं, इनको तो आप रिपोज एंगल इनको नहीं दे पा रहे हैं, ये लो नहीं कर पा रहे हैं, इनके ढलान कोण कम नहीं कर पा रहे हैं, और नीचे आपने चौड़ी कर दी।
जी।
लैंडस्लाइड होना वाजिब है, आधी सड़क लैंडस्लाइड गिरेगा, आधी सड़क पे गाड़ी चलेगी तो वही पुरानी सड़क हो गई ना, वो ऑल वेदर रोड कह रहे हैं आप उसको।
जी। बिल्कुल।
तो विकास है, लेकिन उसमें दूरदर्शिता कितनी है? क्या रज्जू मार्ग चाइना की तरह, स्विट्जरलैंड की तरह हमारे हिमालय पे नहीं बन सकते उत्तराखंड में? वो एक बार का खर्चा ज़्यादा है, लेकिन वो क्या करेगा, एक छोटे से परिक्षेत्र में पहला प्लेटफॉर्म बनेगा। गधेरों गधेरों पे पिल्लर डाल के चाइना की तरह क्या हमारी सड़कें नहीं जा सकती थी? लेंटर वाली जैसे फ्लाईओवर बनते हैं, वो फ्लाईओवर स्टाइल में हम बद्रीनाथ पहुंच सकते थे।
जी।
लेकिन हम, हम तो अध्यापक हैं, हमारा काम है सिर्फ चीज़ों को बताना, पढ़ाना।
जी, पढ़ाना।
योजनाकार और इम्प्लीमेंटेट जो इम्प्लीमेंटर्स हैं हमारे, उनको एक बार को ज़रूर सोचना चाहिए कि आ, जिस
जैसे कि अभी साहब
जैसे अभी
सुटेबिलिटी क्या है, फिजिबिलिटी
बता रहे कि
एक मामला भी सामने आया था, जैसे कहीं बहुत सारे मतलब विकास के लिए बहुत पेड़ काटे जा रहे थे कहीं पे, फिर जब लोग वहाँ पे चिपक गए पेड़ों से, हाँ जी एयरपोर्ट के वहाँ पे, तो बिल्कुल लोग चिपक गए कि भाई पेड़ नहीं काटे जाएंगे, नुकसान होगा।
रादर, फिजिबिलिटी। ये एयरपोर्ट, एयरपोर्ट पे भी थानों में।
अब कहीं ना कहीं अगर हम इस पीढ़ी की बात करें तो अब हमें यह एहसास होने लगा है कि नुकसान कितने हो रहे हैं।
नहीं, बात जो आपको पता कि जल जो है, जो हमको पानी जो मिलता है जंगलों से तो मिलता है, और पानी को के लिए वहाँ पे ये कुछ टैंक शायद वाटर टैंक्स को बना रहे, वाटर बॉडीज बना रहे थे, तो वो अभी मेरे ख्याल से उनके था कि अभी उसकी परमिशन नहीं हुई है वैसे तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से परमिशन नहीं मिली है, लेकिन शायद वो शिफ्ट करेंगे उसको।
जी। जी, हम्म।
लेकिन लोगों ने अपनी बात रखी कि पेड़ नहीं कटेंगे, वो सही बात है, पेड़ तो कटने भी नहीं चाहिए और कोई भी नहीं चाहता कि पेड़ कटे, तो इस तरह का शायद विकास नहीं होगा।
और इस, इसमें एक सबसे बड़ा प्रश्न यह है, देखिए मैं इसको लॉजिकल फ्रेम में भी देखना चाहूँगा कि अगर भारत सरकार की तरफ से कोई कंपनी या कोई बड़ा उपक्रम अगर रेलवे रोड बना रहा है या सड़क बना रहा है तो एक डीपीआर होती है शायद, उसको कहते हैं डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट।
जी।
डीपीआर में कहीं ना कहीं मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट से एनओसी लेने के लिए ये ज़रूर लिखा जाना चाहिए, ये लिखा गया होगा, क्योंकि मैं तो पढ़ नहीं पाऊंगा उस डीपीआर को।
जी।
I am not, Not entitled to read that, वहाँ मैं उस जगह पे बैठा नहीं हूँ कि मैं डीपीआर पढ़ूँ, लेकिन मैं उसको प्रिज्यूम कर पा रहा हूँ, उसको समझ पा रहा हूँ कि उस डीपीआर में ये शर्त जरूर होगी कि इतनी चौड़ी सड़क करोगे और इतने पेड़ों को नुकसान करोगे, इसकी भरपाई तुम्हें कहीं करनी है।
जी बिल्कुल। हम्म। जी। बिल्कुल, वही भरपाई की बहुत आवश्यकता है।
अब हम वो नहीं देख पा रहे हैं। एक्चुअली आप, मैं और हम एक आदम आम आदमी के तरीके से सड़क का चौड़ीकरण तो देख पा रहे हैं, लेकिन हम ये नहीं देख पा रहे हैं कि किस वेस्टलैंड पे, किस बंजर भूमि पे इस प्राधिकरण ने इस सड़क के बदले या कटे हुए पेड़ों के बदले वहां पेड़ लगाए।
जी।
वो कहीं रिकॉर्ड में मुझे नजर नहीं आया, मुझे नहीं दिख रहा।
हाँ, वही बात है ना कि हाँ, आम इंसान को तो नहीं पता ना, आम इंसान को ये तो दिख गया कि जैसे बात हो रही है कि सड़क चौड़ी हो रही है, यहाँ पे पेड़ काटे गए, लेकिन उसी आम इंसान को ये नहीं पता ना कि इसके एवज में कहीं और पेड़ जो लगाए जाने हैं वो कहाँ लगाए जाने हैं, क्या कोई ऐसा प्लान यहाँ पे है भी कि नहीं है।
हाँ, या क्या प्लान है पैर।
हाँ, वो प्लान आम इंसान तक नहीं पता।
और सबसे बड़ी चीज़ इसमें मैं चाहूँगा मैडम के पेरेंटल स्पीशीज़ प्रमोशन, ये बहुत बड़ी गलती हुई हमसे पहले पूर्व में कि हम यूकलिप्टस और पॉपुलर लेके आए, उन्होंने जल स्तर बढ़ाया, हमने खूब पानी पिया, उसके बाद सारी हमारी लैंड चोक हो
जी।
नहीं जो
गई पंजाब में।
जी।
हाँ यस,
तो पेरेंटल स्पीशीज, उसके बाद हमारे देखिए जब एक योजना आई थी बीच में, हमारे पूर्व बहुत ज्ञानी आदमी और बहुत लर्नेड पर्सन थे टोलिया साहब, स्वर्गीय टोलिया जी, उन्होंने बैम्बू बोर्ड बनाया।
जी।
उसके पीछे भी एक सोच थी। जो हमारा पूरा हिमालयन आर्क है, जो आज साल और सागौन से आच्छादित है, ये साल और सागौन यहाँ की पेरेंटल स्पीशीज़ नहीं थी। यहाँ रिंगाल, अरंडुनेरिया, रिंगाल था यहाँ।
जी।
तो रिंगाल क्या करता था, जितना ऊपर से फ्लैश फ्लड आता रहा होगा, ऐसा थोड़ी है आज ही देख रहे हैं, फ्लैश फ्लड तब भी आता रहा होगा, बादल तब भी फटते रहे होंगे, लेकिन वो काशीपुर, ये कालागढ़, हरिद्वार, ऋषिकेश, कोटद्वार, देहरादून के इन एंड अराउंड के क्षेत्र, फिर उधर नाहन पहुंच जाइए, इधर पौंटा पहुंच जाइए, यहाँ जो फ्लैश फ्लडों का भयंकर और विभत्स जो रूप देखने को मिलता है, अरंडून एरिया बहुत घना होता है।
जी।
उस वक्त जब पानी आता रहा होगा तो पानी चीज करके और बड़े आराम से बहता
आम से बेहतर हाँ।
वैसे देखा जाए तो कोई भी वैज्ञानिक एग्जॉटिक स्पीसीज का पक्षधर नहीं है, ठीक है ना।
जी।
जो प्लांट्स हैं, जैसे आप बात करते हैं यूकेलिप्टस की, पॉपुलस की, ये कुछ एग्जॉटिक स्पीसीज है कि जो कि ज़रूरी नहीं है, लेकिन हिमालयी क्षेत्र में अंग्रेज़ों के द्वारा बहुत सारे एग्जॉटिक प्लांट्स यहाँ लगाए गए, जिससे कि हम आज भी नुकसान झेल रहे हैं।
जी।
और वही नहीं, फिशेज थी हमारे, अगर आप एक्वेटिक लाइफ की बात करें तो जो वहाँ पे उस टाइम में ट्रॉट फिशेज हैं हिमालयज़ में, वो अंग्रेज़ लेके आए थे, और अंग्रेज़ ने वो ट्रॉट फिशेज यहाँ हमारे पिंडर में, अलकनंदा रिवर्स में, हिमाचल के ब्यास रिवर में डाली, तो वो वहाँ काफ़ी बढ़ गई। आज के डेट में वहाँ सिर्फ ट्रॉट ही ट्रॉट है, उनने नेटिव स्पीसीज को रिप्लेस कर दिया।
तो उसी तरह से प्लांट्स में भी है। तो जनरली वैज्ञानिक तो यही कहते हैं कि भाई आपको जो है कोई भी एग्जॉटिक स्पीसीज नहीं लानी है।
जी।
तो उसके लिए बोर्ड है और चेक होता है, क्वारंटाइन डिपार्टमेंट है जो ये चेक करता है कि आप बाहर का सीड भी नहीं लाएं। उसी बात को जैसे नैथानी साहब कर रहे हैं कि ये प्लांट ही नहीं एग्जॉटिक स्पीसीज, हमारे पास आज के डेट में एग्जॉटिक सीड आ गए हैं। हमारे जो नीतिगत अपने व्यवहारिक सीड थे गाँव के, वो ख़त्म हो चुके हैं पूरे लगभग। हमारे उत्तराखंड में और हिमालय क्षेत्र में बाहर के बीज आ गए, जो कि बीज ने हमारे ज़मीन मिट्टी को तो नुकसान पहुंचाया, लेकिन बीज के ऊपर उन पे जो पॉलिनेटर आते थे उन्हें उनको भी रिप्लेस कर दिया।
हम्म।
क्या अगर आप पॉलिनेटर्स की बात करते हैं कि मैं तो हम हिमालय क्षेत्र में पॉलिनेटर पर विशेष काम कर रहे हैं, और pollinator is a kind of specific feeder. ये नहीं कि कोई भी मधुमक्खी या कोई पॉलिनेटर हर प्लॉट को, हर प्लांट्स को पॉलिनेट करेगा, वो स्पेसिफिक प्लांट को ही पॉलिनेट करता है, स्पेसिफिक पॉलिनेटर से। लेकिन जब वो आपके पास एग्जॉटिक प्लांट्स आ गया तो वो एग्जॉटिक को पसंद तो नहीं करेगा, और नेटिव आपका खत्म हो गया, तो दे रिप्लेस इट पॉलिनेटर्स को भी।
जी।
तो वो इसी चीज़ की जो बात कर रहे थे कि प्लांट ही एग्जॉटिक नहीं आए हमारे पास, तो सीड एग्जॉटिक आ गया। आज की आप बात अगर आप देखें हमारे हिमालय क्षेत्र में, तो जो हमारी पारंपरिक दालें हैं गहत, वो एग्जॉटिक आ गई है, बाहर की गहत आ गई।
जी।
हमारी राजमा बाहर की आ गई। हमारे पास जो गार्लिक है
हाँ, वो भी आ गया।
वो बाहर का आ गया। और जिंजर है हमारा जो क्या नाम कहते हैं इसको, अदरक, हाँ अदरक भी बाहर का आ गया, चाइनीज़ अदरक आ गया।
जी।
तो पहले देखा अच्छा अब बहुत बड़ा अदरक आपको मिलता है, सब
लहसुन अदरक, जी जी जी
लहसुन देखिए,
बाहर का गया, उसका टेस्ट भी नहीं है उतना, उसने मिट्टी को ख़राब कर दिया।
जी।
तो बाहर की एग्जॉटिक की कोई भी स्पीशीज़ हो, चाहे वो एनिमल हो, चाहे प्लांट्स हो, चाहे सीड्स हो, वो नहीं होनी चाहिए।
जी।
और कोई भी वैज्ञानिक इसका पक्षधर नहीं है, लेकिन वो आ रही हैं। अभी बीज की बात आपने सुनी, पीछे कुछ उत्तराखंड में कुछ बीज आगे जो उग नहीं पाए, बहुत बड़ा था, उसमें इंक्वायरी वगैरह भी हुई, तो बीज बांटे गए।
जी।
उसमें यह था कि जो हमारा जो विभाग है बीज संरक्षण वाला, उनमें जो इंस्पेक्टर्स लोग होते हैं उनको टारगेट दिया जाता है कि आपने ये बीज लेके किसानों को बांटने हैं सस्ते दामों पे, और किसान अपनी फसल उगाएगा।
जी। जी।
लेकिन वो बीज क्या कहीं चेक होते हैं कि कौन से क्षेत्र के बीज है? वो राजस्थान का बीज, हरियाणा का बीज आप बांटने के जा रहे हैं जोशीमठ के किसानों को।
कैसे होगा?
जोशीमठ की आबोहवा कुछ और है, वहाँ की मिट्टी किस और तरह की है, बीज जम जाएगा लेकिन उस पर प्रोडक्शन नहीं होगा, क्यों वहाँ
लेकिन उसे जी।
प्रोडक्शन नहीं आएगा।
के लिए पारंपरिक बीज चाहिए। तो ये भी बहुत बड़ा है विषय है आज के आपके ये जैव विविधता के लिए कि हमारे सिर्फ यही मंदिर और मस्जिद और ये अभी नैथानी साहब बता रहे थे कि ये तो चीज़ तो है, लेकिन जो हमारी इंपॉर्टेंट चीज़ें, हमारे फूड सेफ्टी, हमारा फूड रिसोर्स है, वो उस
फूड चेन है, फूड चेन है।
जी बिल्कुल, फूड श्रृंखला।
पर ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है।
बिल्कुल, मैं यहाँ पर एक मैं प्रश्न और करना चाहूँगी।
फूड श्रृंखला हमारी खत्म हो गई है।
अगर हम उत्तराखंड की यहाँ पे बात करते हैं, उच्च हिमालयी क्षेत्र की हम बात करते हैं, यहाँ पे कई तरह की प्रजातियाँ उगती हैं, कई तरह के कहते हैं यहाँ पर जो दवाइयों के लिए या फिर औषधि उगती है।
जी।
ऐसे में जैसे ये प्रश्न यहाँ पर एक रखा गया है, यहाँ पे एक मुद्दा रखा गया है कि बीज भी जो है अब हम बाहर से मंगा रहे हैं, क्या वजह है कि उत्तराखंड के अपना बीज तक नहीं है?
देखिए अभी नहीं, वो तो बीज नहीं नहीं बीज तो नेशनल बीज सीड डिपार्टमेंट है भारत सरकार का, बीज के संबंध में, और बीज पे कई लोग बहुत काम कर रहे हैं।
जैव विविधता का सबसे बड़ा दुष्परिणाम तो हम यही कह सकते हैं।
वंदना शिवाजी इतना बड़ा काम कर रही हैं, बीज बचाओ आंदोलन
डॉक्टर वंदना शिवा का तो काम बीज पे, बीज बचाओ आंदोलन पे है।
जी।
एक दो और हमारे उत्तराखंड के लोग हैं जो बीज बचाओ, लेकिन वो बीज तो खत्म हो गया।
उसी पे काम।
और आप फिर बीज का भी देखें, सिंपल सी बात मैं आपको बताऊं, आपके बच्चे या हमारे बच्चे, उनको अगर आप दस बीज दे दीजिएगा कि बीज पहचानिए, वो नहीं पहचान पाएंगे,
10 तो आपने शायद ज़्यादा कह दिए, हम एक बीज भी नहीं पहचान पाए, क्योंकि सबसे बड़ी बात ये है ना कि फिर वही आता है समझ।
नहीं पहचान पाएंगे। हाँ, कि वो भी तो हमारा बायोडाइवर्सिटी का मुख्य बायोडाइवर्सिटी वही हमारा।
हाँ।
और बीज, हाँ,
मैंने कहा आपसे वही अवेयरनेस और कॉन्शियसनेस वाली बात है।
हाँ, कि हमें जानकारी नहीं है।
लेकिन वो बीज बचाना तो पहचाना तो मुश्किल है, वो ये भी नहीं बता पाएंगे कौन सा बीज किस महीने में बोया जाता है और उसके बोने के तरीके क्या हैं।
बहुत। जी, हाँ।
लेकिन ये हमारी पारंपरिक अगर आप खेती देखें बीजों की, ये कहीं ना कहीं पर्यावरण से जुड़ी हुई थी। बर्ड्स की बात करें आप तो हिमालयी क्षेत्र में बर्ड्स माइग्रेट करती हैं, बर्फ गिरती है बर्ड्स नीचे आ जाती है और फिर वापस चली जाती है।
जी, बिल्कुल, हम्म।
अभी लगभग मई में मैं काफ़ी बर्ड्स वापस चली गई। हमारा एक बहुत बड़ा ग्रुप अभी मैं काम कर रहा हूँ ग्राफिकिरा विश्वविद्यालय में, तो वहाँ पर के मैंने बच्चों का एक ग्रुप बनाया है बायोटेक के बच्चों का। तो वो बच्चे सैटरडे और संडे सुबह सात से नौ बजे तक मेरे पास रहते हैं, चालीस पचास बच्चे, और हमें उस पूरे क्षेत्र में हम कैंपस में उनको घुमाते हैं और कई बच्चे बर्ड्स को पहचानने लगे, अब वो बर्ड्स चले भी गए, वापस चले गए।
जी।
तो जब वो बर्ड्स वापस हिमालय क्षेत्र में पहुंचती थी तो पुरानी लेडीज उन बर्ड्स के आने के बाद मालूम हो जाता था कि कौन सा बीज बोने का टाइम आ गया है।
जी।
इट वाज द सिग्नल, ठीक है नहीं।
जी।
और हम उनसे पूछते थे, पुराने लोग कहते हैं कि बस अब नहीं दिख रही चिड़िया, तो वो कहते थे ये मालदेव से चली गई, मतलब मालदीव चली गई है। It was migration, they were having the knowledge about migration of the birds.
मतलब इतना जी, जी। जी।
अब क्या बच्चे बीज को कहाँ पहचान, बीज नहीं पहचान पाएंगे तो बीज कब बोना है और कैसे काटना है और कैसे रखना है, ये हमारी प्रथा खत्म होगी।
इसकी तो सोचना ही बहुत मुश्किल है।
हाँ, और आज की डेट में सबसे बड़ा संकट पर्यावरण पर तो यह है जो हम बता रहे हैं, आग लग रही है और ये छोटे छोटे सिग्नल्स हैं, ये भी बहुत बड़ा सिग्नल खतरे की घंटी है कि हमारे जो बीज, पारंपरिक बीज ये खत्म हो चुके और हमारे खाने के जो तरीके सब बदल गए। मुझे लगता है कि आने वाले भविष्य में बीज नहीं, हर आदमी का खाना जो है ये ऑनलाइन आएगा,
बिल्कुल।
ऑनलाइन भी आएगा तो लेकिन
आना शुरू हो गया, फास्ट फूड आना शुरू हो गया।
ऑनलाइन आएगा और वही फास्ट फूड और वही फास्ट फूड।
नहीं, लेकिन देखिए ना, ये एक प्रश्न और है, इस प्रश्न पे प्रश्न है।
जी।
डॉक्टर साहब ने बिल्कुल सही बात कही कि ऑनलाइन आएगा, लेकिन मैं तो घबराता हूँ कि ऑनलाइन भी आने के लिए उसको कहीं उगना तो है,
सही बात, ऑनलाइन भी कहाँ से है?
उसको कहीं उगना है, और वो वो चीज़ उग रही है जो डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि दैट इज़ नॉट न्यूट्रिशियस, वो उस क्लाइमेटिक कंडीशन को अडॉप्ट करके नहीं उगी है।
जी। नहीं, अ, मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगी, जैसे अब एक कोल्ड स्टोरेज का एक शब्द आता है, अक्सर हम देखते हैं कि अब पहले जो सब्जियाँ, सर्दियाँ, गर्मियाँ, हमें पता होता था कि इस वक्त ये फल है, ये वेजिटेबल है, ये दाल है, हमें इस वक्त मिलेगी।
जी मैं बात वही, वो मैं बात वही मैं उस नहीं नहीं मैं जी हम उस मैं
लेकिन एक कोल्ड स्टोरेज वाली जो एक परिपाटी जो चल चुकी है, हम लोग भी हर मौसम में हम कोई भी फ्रूट खा लेते हैं, हर मौसम में हम सब्जियाँ खा दे रहे हैं, तो
जी मैं बस उसी, हाँ
आपको अभी
क्या वो जो हम मार्केट मार्केट में नहीं, मार्केट में आ रही है, ठीक है, क्या हम लोगों का उपभोग करना वो सही है?
मैं उसी पे आपको बताना चाह रहा था। हाँ,
नहीं, मेटाबॉलिज्म आपका जवाब देगा,
सीजनलिटी है हर, मैं वही तो आप जो जी मैं उसी पे आप बत,
वही ना, उससे हमारे हेल्थ में इफेक्ट पड़ेगा।
हेल्थ पे इफेक्ट पड़ेगा।
बिल्कुल मैं बोलने वाला था, आपने बता दिया कि पहले पारंपरिक सब्जियां होती थी सीजन के हिसाब से, आपके जाड़ू में कौन सी सब्जी है, गर्मियों में ये जो आपके वाटर मिलन्स गर्मियों में, उसके बाद बरसात में और सब्जियाँ होती थी।
जी। हमें पता होता हमने कब कौन सी सब्जी खानी।
अब आप मार्केट में जाएं, आपको पूरी सब्जियां थ्रू आउट the year you can collect it.
वही तो, वो जो कोल्ड स्टोरेज में सब्जियां आ रही, क्या वो पौष्टिक है?
Cold storage नहीं है, वो हाइब्रिड वेराइटीज आ गई है।
हाइब्रिड है।
हाइब्रिड है, और जो मतलब रखी वो कोल्ड स्टोरेज में जाती है, तो क्या वो हमारी, हमारे लिए वो है?
कोल्ड स्टोरेज भी नहीं यूज हो रहा, वो तो हाइब्रिड वेराइटीज हैं।
नहीं, देखिए देखिए ऐसा होता है ना, एक एक वर्ड है एडेप्टेशन।
जी। जी।
एडेप्टेशन वर्ड ही इसलिए बना है कि आपका शरीर रात को सोने के लिए बना है, रात बनी तो रात सोने के लिए बनी।
जी।
अब आपने ता जिंदगी, हमने अपनी पचास साल की उम्र तक हमने वैसे खाया जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि साहब इस सीजन में गहत हो रही है, इस समय मूली हो रही है, इस समय हरी सब्जियां, जाड़ों में हरी सब्जियां हो रही हैं,
जी। जी। इस समय में हरी सब्जी खानी है। हाँ जी, बिल्कुल।
जाड़ों हरी खानी है,
है ना।
जी।
लेकिन क्या हो रहा है कि अगर आप इस वक्त जाओ बाजार में, आपको हरी सब्जी भी मिल रही है,
मार्केट में सब चीज़ें मिलेंगी,
पालक भी मिल जाएगा।
आपको पालक भी मिल रहा है, साल
खीरा पूरे साल भर मिल जाएगा,
हाँ, पूरे साल भर
भर खीरा,
वाटरमेलन पूरे साल भर मिल जाएगा,
खीरा मिल रहा है।
लौकी, बंद गोभी मिल रही है।
ये तो अब खत्म ही नहीं होती है, बिल्कुल।
हर पूरे साल खत्म ही नहीं होती है।
लेकिन हो क्या रहा है, आप जब खाना बनाओगे तो वो जो आपका इंटरनल जो होम्योस्टेसिस जिसको बोलते हैं, जो एक बैलेंस है बना हुआ अंदर, इंटरनल जो आपका एनवायरनमेंट है, फिजिको केमिकल जो
तो ये एग्जॉटिक स्पीसीज है, हाइब्रिड वेराइटीज है।
जी।
एनवायरनमेंट है, वो सिग्नल देने लगता है। आप गलत मौके पे मूली खा रहे हो, गलत मौके पे सब्जी खा रहे हो, पेट उगाना बोलेंगे, अफारा बोलेंगे, पचेगा नहीं,
जी।
दूसरी ये चीज़ें तो है,
मेटाबॉलिज्म।
नहीं, वही वही एक बहुत महत्वपूर्ण बात यहाँ पर ये है ना कि जी।
लेकिन कुछ चीज़ें मैं और बताऊं आपको कि अभी आप बात कर रहे थे कि आपको ये climatechange कैसे महसूस होगा।
एक चीज़ मैं पॉइंट में और जोड़ना चाहूँगी, जैसे अब हम देख रहे हैं कि लगातार हम देख रहे हैं गर्मी लगातार बढ़ती जा रही है, ठंड का टाइम बहुत कम हो गया, गर्मी बहुत बढ़ती जा रही।
जी। जी। बढ़ रही
अब हर कोई अपने घर में पहले पंखों से काम चलाता था, अब लोगों ने उसके बाद कूलर लगाना शुरू करा।
कूल
अब हम देख रहे हैं कि अब अब, अब घरों में एसी से कम तो कोई बात ही नहीं करता।
एसी के बिना कोई नहीं, बात ही नहीं कर,
आप एसी के ऑफिस में बैठेंगे और आप गाड़ी में बैठोगे तो भी बस फुल एसी चलेगा।
एसी एसी
विंडो जो पहले खुलती थी, शुद्ध हवा ली जाती थी, नहीं अब वो शुद्ध हवा नहीं, अब ये कहा जाता है कि पोल्यूशन आ रहा है, एयर पोल्यूशन हो रहा है, नहीं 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 भैया विंडो बिल्कुल बंद कर दो।
वन
क्या ये हमारे स्वास्थ्य के लिए और जैव विविधता की जो हम यहाँ बात करें उस पर किस तरह से इफेक्ट कर रहा है?
नहीं। एक तो स्वास्थ्य तो देखिए ना, हर आदमी बीमार है।
बिल्कुल।
कौन, आप किसी से पूछिए कि आपके स्वास्थ्य कैसा है, तो वो यही नहीं कहेगा मैं बिल्कुल फिट हूँ, कुछ तो कुछ बीमारी है।
कुछ ना कुछ बीमारी जरूर बताएगा।
तो बीमारी
जी।
एक एक आजकल एक नई चीज़ आ गई है, हर आदमी कराता है बायोमास इंडेक्स।
आई कहाँ से?
जी।
वो आपकी दस कमियां या आपको बता देगा कि आपका संतुलन जो है शरीर का वो ठीक नहीं है।
जी।
और ये कर, अभी चार दिन पहले की बात है, डॉक्टर साहब हम सब यहीं देहरादून वासी हैं, चार दिन पहले सर हवा लेने लायक नहीं थी, इतना धुआं था,
धुआं, हाँ
धुआं था।
पूरे देहरादून में धुआं था। तो ये धुआं क्या है? आपने उसी वायुमंडल में तो मिश्रण मिला दिया है।
जी।
ये हिमालय आग के लिए
सर, कार्यक्रम का समय मेरे यहाँ पे समाप्त हो रहा है। थोड़ा जाते जाते जैव विविधता को कैसे हम यहाँ पे व्यवस्थित रख सकते हैं, सही रख सकते हैं, थोड़ा सा छोटा सा कमेंट।
जैव विविधता के लिए तो आज दिवस मनाया गया, ये हमारी, आपकी और हर आदमी की जिम्मेदारी है, क्योंकि हम अगर जीवित हैं तो वनों से जीवित हैं और अपने सराउंडिंग्स के आसपास हमारी विविधता है उससे जीवित है। और ये हमारा और हर आदमी का कर्तव्य है कि हम इसको नज़रअंदाज न करें और अपने जैव विविधता को जिस तरह से हम बचाने की कोशिश करें, हम अपने पूरा उसमें योगदान दें।
जब तक ये सारे प्रयास हम पे नहीं चलेंगे, अकेले पे काम नहीं होगा।
हाँ, अकेले से नहीं होगा, जन सहभागिता
हम
जी।
जरूरी है
हमको ये हर जगह कहना पड़ेगा कि ये प्रयास हमने किया,
हमने की,
जी।
यानी कम्युनिटी पार्टिसिपेशन की सख्त ज़रूरत है इतने बड़े मुहिम को चलाने के लिए।
जी। जी।
और ये सबका जो है दायित्व है कि हम अपने पर्यावरण को आने वाले जनरेशन तक सुरक्षित रखें।
जी निशान जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, और उनियाल जी बहुत बहुत धन्यवाद इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों को यहाँ पर देने के लिए।
धन्यवाद। बहुत।
तो ये हमारे साथ हमारे प्रोफेसर यहाँ पे मौजूद थे, जिन्होंने हमें बताया कि जैव विविधता के संबंध में क्या महत्वपूर्ण तथ्य है जिनकी जानकारी होना हमें बेहद आवश्यक है। और, और अगर आपको जैव विविधता को संरक्षित रखना है, बचाना है, स्वयं को स्वस्थ रखना है, तो ये बहुत आवश्यक है कि आप, मैं नहीं, हम ये कार्य करना चाहते हैं और हमें किस तरह जैव विविधता को संरक्षित रखना है, क्योंकि अगर पृथ्वी में जीवन संभव है तो वो इसी जैव विविधता के संबंध में हो पा रहा है, इसी वजह से हो पा रहा है। तो आपको आवश्यक है कि आप समझें कि क्या सही है और क्या गलत। नमस्कार।